और सलाम अलेकूम आज हम बहुत ही शानदार मज़ेदार और बहुत ही टेस्टी रेसिपी लेके आया है और बहुत ज्यादा इजी होमेट पीजा बनाकर रेडी किया है हमने पैन पीजा देख सकते हैं अच्छे से क्रिस्पी की आवाज आ रही है आपको पीजा में एकदम नी हमेज़ेगे के रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक करें में चेनल पर नें贏न नहीं है तो सब्सक्राइब करें और फ्रैंड और फैमली के साथ शेड आरें यह देखे है और 湊 के वह सुगता ही कि दर लिए हम नेμेश Wow ! जबाने मैडियाँ है नभम div i.e। verify ऑई साथ से आठ लिष्ट ले थे लिए हमने प्यास आसरा मसाले को डालते जाएंगे है पिर बाहल चोटी से दो प्यास लिष्रा और ज़ें गलाซओ कर के लिफे है 5-7 मिनिट में मैं यह हमारा homemade sauce तयार हो जाएगा यह table ž bueno teaspoon dil दाल यह जो आपने ya जो आम ने page बना कर ready. यह ड़़ने के डाला देंगे ःप इसके अंदर sev श kaggi, एध स्पाइसि को लिए हम दालेंगे dewड करेंगे चिली फ्लेक्स adapt, अगर नहीं चाहे तो न ढालें. अब इसके अंदर हम ketchup डाल देंगे, इससे हमारे sauce का taste और भी बढ़के आने वाला है, अब इससे अच्छे से mix करते जाएंगे हम, और इससे 5-7 मिनिट के लिए हम पका लेंगे जब तक यह थोड़ा सा थिक न हो जाए, थोड़ा सा इसको हम Indian touch दे देने वाले है, थोड़ी से ह हम डालेंगे इसमें कश्मीर रेट चिली बाउडर, इससे color अच्छा आएगा ना इसमें, और थोड़ा सा थिखा भी रहेगा, इससे अच्छे से mix कर लेते हैं, और इसका process होने देते हैं, इसको पकने के लिए छोड़ देते हम, देख सकते हैं कितना थिक हो गया है, बस इस इसे और आटा ले लेंगे, यह हमने मैदा लिया है, 500 ग्राम मैदा लिया है, और यह हमने लिया है, दूद हमने लिया है, 200 ml, दूद हमने लिया है, उसमें हम half tablespoon instant yeast डालने वाले है, और वन teaspoon डालेंगे हम sugar, अब इसे अच्छे से mix कर लेंगे, और इसे हम साइड में रग दें देख सकते हैं, पांच मिनिट में है, इसके ऊपर पूरा जाग आ गया है, यह दूद बिलकुर ready है, आटे में डालने के लिए, अब हम मैदा ले लेते हैं, इसमें हम नमक डालते हैं, नमक एक teaspoon लिया है हमने, अब इसमें यह दूद डालेंगे, और थोड़ा सा हम इसके अं पिज़ पिज़ बना रहे हैं, चिकन तिका पिज़ चाहिए आपको, तो मेरे चैनल पर आपको मिल जाएगी, रेसिपी इसकी भी, जो हमने starting में upload की थी, अच्छे से mix हो चुका है, अब इसे हम हाथ से अच्छे से गून लेते हैं, एकदम soft dough लगा का तयार करना है, रोटी स अच्छा सा soft लगाना है, थोड़ा सा पानी हम डाल देते हैं, और इसे अच्छे से गूढ लेते हैं, आटा हमारा अच्छे से गून कर हो चुका है, इसे हम रख देंगे, ढखका साइड में, एक गंटे के लिए कम से करना है, हम इसे rest देंगे, एक गंटा हो चुका है, देख सकते हैं, आटा हमारा अच्छे से full चुका है, अच्छे से soft तयार है, अब इसको हम अच्छे से mix कर लेंगे, और फिर इसके हम balls बना देंगे, दो balls बनेंगे, इसके दो pizza बनकर ready हो जाएंगे हमारे इतने आटे से, अब इसक हम देख सकते हैं, इस साइज के हमने 2 बॉल्स बनाकर ready कर लिये है, अब रख देंगे दोनों को अब एक पैन लेंगे हम, आपकी गर में जितना size का पैन है उस साइज के हिसाड़ से आप बोल्स बनाकर ready कर सकते हैं, इसको हम तेल से हलका सा grease कर लेते हैं, ताकि जब हम आता ह इसमें फैला है ना तो इसमें चिपके नहीं अब यह बॉल ले लेते हैं और इसमें फैला देते हैं ना बेलनी की जंजट है ना कुछ हाथ से देख सकते हैं फटा फट पैल रहा है इसी तरह हमने फैला कर डिया आए देखे अब अब इसको हम फोर्क की मदद से पोर्क कर लेंगे, ताकि ये हमारा जब पीजा बने ना तो फूले नहीं, अब इसके उपर हम डालेंगे आपना पीजा सॉस, दो टेबल स्पून भर का हमने पीजा सॉस डाला है, आप केज़ा आप से कम ज़्यादा कर सकते हैं, पीजा सॉस हो जो भी हो आपके पास वो डाल सकते हैं, मोजडेला चीज है ना पीजा का वो भी डाल सकते हैं, यह मोजडेला चीज डाल रहे हैं, इसके उपर दो तरह के चीज लिए हैं अब इसको अच्छे से पहला देंगे, अब इसके उपर हम अपने पसंद की सबजियां रखते जाए कर देंगे आपके पास जो भी सब्जियां हो आप डाल सकते हैं हमारे पास यह रंग में रंगी सब्जियां थी तो अम इनए 65 तो डाल दी आ दिए है कैपसी कम दो तीन तरह के थे वह डाल दिय goras डाल दिया यह हमारा पीजा बिलकुल रेडी है अब इसे हम रख देंगे गैस पर पकने के लिए गैस को हम एकदम स्लो करेंगे और उपर से ऐसा ढकन रखेंगे जो इसमें अच्छे से बैठ जाए अब 15 मिनिट इसे हम लो फ्लेम पे छोड़ देंगे और बिलकुल चेकने करेंगे देख सकते हैं 15 मिनिट से उपर हो चुके है अब हम देखते हैं हमारा पीजा रेडी है नीचे से कलर चेंज हो गया अच्छे से अब हम इसे निकाल लेंगे गया की फ्लेम को हम बन कर देंगे यह हमने कट कर दिया है बहुत III बढ़िया सा है नीचे से अच्छा सा गुल्डण कलर आ चुका है दिखाते हैं हम आपको सबस्राइब उ सक्ष्पी हो गया है बहुत ही कम टाइब में बंने माला पीजा है और बहुत ही टेस्टी है आप ब जरूर बना कर ट्राइ करें और रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक, सब्सक्राइब और शेर जरूर करें